Hey guys what is up और दोस्तों, आज भी हमारे पास एक काफ़ी तगड़ी सी smart watch है और ये भी है भाई fire boltt की तरफ से। वैसे ना fire boltt ने कुछ टाइम पहले एक वॉच लॉन्च करी थी fire boltt hurricane और एक टोर्नेडो तो भाई मतलब तूफान बवंडर नाम की वॉचेस लॉन्च करते हैं, लेकिन अभी उन्होंने एक और वॉच लॉन्च कर दिया और इसका नाम है fire boltt cyclone. वैसे हिंदी में साइक्लोन को क्या बोलते हैं, एक बार चेक कर लेते हैं। साइक्लोन को बोलते हैं भाई चक्रवात। तो कैसी है भाई ये fire boltt cyclone? और ये जो वॉच है ना भाई fire boltt cyclone, अगर आप देखोगे ना ध्यान से तो काफी फेमिलियर से इसका डिजाइन है। Apple Watch Ultra आपने देखा होगा भाई, क्लोन वगैरह बहुत सारे आते हैं और ये भी भाई मतलब Apple Watch Ultra जैसी है, लेकिन इसका जो डिजाइन है वो यहाँ पर एक सर्कुलर डिजाइन है। वैसे ये जो वॉच है मुझे लगा नहीं था भाई सर्कुलर डिजाइन में काफी बढ़िया लगेगी। वैसे एक बात है भाई, एप्पल कुछ भी डिजाइन बनाता है ना थोड़ा सा ट्रेंड हो जाता है, लेकिन जो फीचर वगैरह भी मिलते हैं ना इस वॉच में वो भी भाई बहुत ही इंटरेस्टिंग से हैं। जैसे कुछ दिन पहले एक वीडियो डाली थी जिसमें आपको मोशन सेंसिंग गेमिंग मिलती थी, इस वॉच में भी आपको यहाँ पर मोशन सेंसिंग गेमिंग भी दी हुई है। तो देख लेते हैं भाई वॉच कैसी है। तो ये रहे भाई fire boltt चक्रवात cyclone के डब्बे, और देख सकते हो भाई बहुत ही लंबे लंबे से डब्बे हैं, मतलब पूरी स्क्रीन पे भी नहीं आ रहे थे। और मेरे पास ये दो कलर में है, तो एक जैसे वही जो Apple Watch Ultra की लुक होती है, लेकिन सर्कुलर डायल में आपको कुछ इस तरह से वॉच मिलती है, काफी सही लग रही है। और इसी को मैंने यहाँ पर इसको पहना हुआ था, देख सकते हो भाई बहुत ही इंटरेस्टिंग डिजाइन है। लेकिन उसके अलावा यहाँ पर ये जो ब्लैक कलर में भी आई है तो ये कुछ इस तरह से दिखती है। ऑब्वियसली बात है भाई ऑरेंज वाले को मैं ऑलरेडी अनबॉक्स करके यूज करा था, तो इसको साइड में रखते हैं और ये ब्लैक वाले इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। तो ये इसका बॉक्स है और सबसे पहले जो इसका मेन फीचर है वो यहाँ पर है 1.6 इंचेस का फुल एचडी डिस्प्ले। और एक चीज बोलूं भाई, 1.6 इंचेस का जो सर्कुलर डिस्प्ले रहता है ना भाई बहुत ही बड़ा होता है स्क्वायर डिस्प्ले से। इसके अलावा यहाँ पर एनएफसी एक्सेस कंट्रोल है, इंटरेक्टिव गेम्स और स्क्रीन लॉक पासवर्ड और वायरलेस चार्जिंग ये जो वॉच है उसे सपोर्ट करती है। और साथ में यहाँ पर कुछ और फीचर भी लिखे हैं, ब्लूटूथ कॉलिंग, 85 स्पोर्ट्स मोड है, SpO2 monitoring है, IP68 की रेटिंग है तो अच्छी बात है, 400 पिक्सल बाय 400 पिक्सल की रेजोल्यूशन है, AI voice and music control. तो ये इसके फीचर वगैरह हैं। तो जल्दी से इसको ओपन करके वॉच भी देख लेते हैं। और वॉच ओपन करते ही देख सकते हो ये जो वॉच है अलग अलग तरह से यहाँ पर पैकिंग में आती है। तो जो मॉड्यूल है वो यहाँ पर अलग सा दिया हुआ है, तो देख सकते हो ये कुछ इस तरह से रहेगा ब्लैक कलर में, ये भी काफ़ी सही लग रहा है वैसे। और उसके अलावा ये जो इसके स्ट्रैप्स हैं ये है ग्रे कलर के, ब्लैक नहीं है, ग्रे कलर के स्ट्रैप्स हैं, सही लग रहे हैं ये भी दिखने में। और उसके बाद बाकी जो बॉक्स कंटेंट की बात करें तो इसमें यहाँ पर ऑब्वियसली बात है वायरलेस चार्जिंग वाला एक डॉक देखने को मिलता है। और उसके बाद यहाँ पर कुछ डॉक्यूमेंटेशंस हैं, यूजर मैनुअल और कुछ सब्सक्रिप्शन प्लान कार्ड्स हैं। तो वही सेम यूजुअल आपको जो बॉक्स कंटेंट मिलते हैं। लेकिन जो सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ है वो यहाँ पर है जो वॉच कैसी है। तो सबसे पहले भाई Apple Watch की तरह ही जो मॉड्यूल है वो अलग से दिया होता है। तो ये जो स्ट्रैप्स है इसको इंस्टॉल करना होगा, तो जल्दी से मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ इन्हें। और इन स्ट्रैप्स का जो डिज़ाइन है ना वैसे ही है जैसे आपको Apple Watch Ultra में मिलता है, सिलिकॉन स्ट्रैप्स हैं और इनको लगाना भी वैसा ही है जैसे एप्पल की जो वॉचेस में लगते हैं, स्लाइड करके कुछ इस तरह से ये लग जाएंगे। और बीच में यहाँ पर एक छोटा सा बटन भी है, तो इसको प्रेस करके रिलीज करना हो तो ये निकल भी जाएगा इजीली। बाकी इस तरह के जो स्ट्रैप्स रहते हैं ना आफ्टर मार्केट में आपको बहुत सारे मिल जाते हैं जो Apple Watch के रहते हैं, तो उनसे भी आप इनको रिप्लेस कर सकते हो ऐसे। लेकिन अब बात करते हैं भाई इस वॉच के बारे में। तो देख सकते हो इस वॉच की जो लुक है ना भाई बहुत ही बढ़िया लग रही है। वैसे इसके स्क्रीन के ऊपर एक जो fire boltt का स्टिकर लगा तो उसको मैं हटा देता हूँ।
और यहाँ पर आपको जो डिस्प्ले मिलता है सर्कुलर डिस्प्ले है और 1.6 इंचेस का, इसको ऑन करके मैं आपको दिखाऊंगा। लेकिन सबसे पहली चीज़ जो यहाँ पर नोटिस करने वाली है कि इस वॉच की जो बिल्ड क्वालिटी है ना भाई, बहुत ही अच्छी खासी है, काफ़ी बढ़िया तरीके की यहाँ पर जो बिल्ड क्वालिटी आपको मिलती है, जो कि पर्सनली मुझे यहाँ पर काफ़ी बढ़िया लग रहा है ये कलर। लेकिन इसके अलावा यहाँ पर ये जो दूसरा वाला जो कलर है ये भी यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ। और इस कलर में ना इसकी जो लुक रहती है ना वैसी रहती है जैसे Apple Watch Ultra की होती है जो स्क्वायर डिस्प्ले में, लेकिन आपको यहाँ पर सर्कुलर जो डायल दिया हुआ है। और सेम ही यहाँ पर आपको इस तरह का एक क्राउन दिया हुआ है, रोटेटिंग क्राउन रहेगा। और एक यहाँ पर ये जो फंक्शन बटन रहता है, एक शॉर्टकट बटन रहता है ऑरेंज कलर का। बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पर एक स्पीकर ग्रिल है। बाकी पीछे की तरफ इसके जो सेंसर्स हैं तो यहाँ पर heart rate sensor, S P O two sensors हैं। और यहाँ पर नीचे लिखा है वैसे made in India. I don't know ये मेड इन इंडिया है पूरा प्रोडक्ट या नहीं है, लेकिन लिखा तो यही हुआ है। ओवरऑल इसकी लुक काफ़ी बढ़िया लगी, वैसी है जैसे Apple Watch Ultra में होती है। लेकिन ये जो कलर है ना, स्टेल्थ ब्लैक कलर है, ये भी काफ़ी बढ़िया लग रहा है। पीछे से देख सकते हो यहाँ पर ये पॉलीकार्बोनेट है, लेकिन वैसे मेटल बिल्ड क्वालिटी है और जो काफ़ी अच्छी यहाँ पर लग रही है। बाकी भाई अगर आपको Apple Watch Ultra का इस तरह से जो डिज़ाइन वगैरह पसंद आता है तो ये भी आप ले सकते हो। मुझे पर्सनली ये जो कलर है काफ़ी सही लग रहा है। आपको कौन सा पसंद आ रहा है वो आप कमेंट करके बताओ। लेकिन जैसे था भाई इस वॉच को मैं पिछले कुछ दिनों से यहाँ पर यूज़ कर रहा था, तो इसमें इसके फीचर्स भी दिखा देता हूँ आपको। तो सबसे पहले तो जैसे बताया था इस वॉच में आपको यहाँ पर 1.6 इंच का सर्कुलर डिस्प्ले देखने को मिलता है। और भाई डिस्प्ले बहुत ही बड़ा है यहाँ पर। कुछ दिन पहले हमने एक वीडियो बनाई थी इन्फिनिटी लक्स की Fire-Boltt की वॉच थी, उसमें भी यहाँ पर आपको 1.6 इंच का डिस्प्ले देखने को मिलता था। और अगर आप यहाँ पर डिस्प्ले कंपेयर करोगे तो देख सकते हो यहाँ पर जो डिस्प्ले है वो काफ़ी बड़ा है, लेकिन किसी रीजन की वजह से ना मुझे इन्फिनिटी लक्स का जो 1.6 इंच का डिस्प्ले है वो काफ़ी बड़ा लग रहा है एज़ कंपेयर टू यहाँ पर ये Fire-Boltt cyclone से। आपको भी ऐसा ही लग रहा है या फिर मुझे ही ऐसा लग रहा है तो आप कमेंट करके बताओ। लेकिन जैसा आप देख सकते हो कि इस वॉच में यहाँ पर जो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी सपोर्ट मिलता है, इवन दो यहाँ पर आपको एलसीडी डिस्प्ले ही दिया हुआ है। देखो भाई एमोलेड डिस्प्ले होता है ना तो उसमें ऑलवेज ऑन डिस्प्ले बैटरी वगैरह बचा लेता है, लेकिन एलसीडी डिस्प्ले में यहाँ पर आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले दिया हुआ है, तो यहाँ पर जो बैटरी वगैरह रहेगी ना वो थोड़ी ज़्यादा ये कंज्यूम करेगा। तो अगर आप इसको ऑन करते हो तो ज़्यादा दिन ये चलेगी नहीं, मतलब कुछ घंटे ही चलेगी, मतलब आठ दस घंटे ही शायद चलेगी। आ, तो ये मेरे को लगता है कि यहाँ पर आप ऑफ रख सकते हो इसमें। बाकी डिस्प्ले की क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है, 400 पिक्सल बाय 400 पिक्सल की रेजोल्यूशन है, काफ़ी शार्प डिस्प्ले है। बाकी इस वॉच की जो ब्राइटनेस वगैरह भी है वो अराउंड फोर फाइव हंड्रेड नीट्स के आसपास है। एग्जैक्ट मुझे नहीं पता, लेकिन इंडोर हो आउटडोर हो यहाँ पर विजिबिलिटी में कोई इशू नहीं है। लेकिन उसके अलावा ना यहाँ पर देख सकते हो इस वॉच के जो वॉच फेसेस हैं वो वैसे ही हैं जैसे आपको Apple Watch Ultra के मिलते हैं, तो इस पर टैप करके अलग अलग कलर भी चेंज हो जाते हैं। बाकी ये जो बीच में आपको कुछ आइकन भी मिलते हैं तो ये भी डायनामिक है, तो किसी भी टैप करोगे तो वो फंक्शन ओपन हो जाता है, जो सही है। जैसे यहाँ पर ये बैटरी वाले पे टैप करोगे तो power saving mode on off कर सकते हो। और यहाँ पर ये जो हमारा कैलोरी वाला ओपन हो गया, आ, तो ये कुछ फीचर वगैरह आपको यहाँ पर मिलते हैं। बाकी इनको चेंज करना है ना तो इसकी स्क्रीन को वैसे आप होल्ड करके अलग अलग जो वॉच फेसेस यहाँ पर लगा सकते हो, आ, लेकिन यहाँ पर इसमें आपको एक क्राउन भी दिया हुआ है, तो इससे भी आप अलग अलग जो वॉच फेसेस लगा पाओगे, तो ये भी सही है। Apple Watch Ultra में इस तरह का जो वॉच फेस होता है ना तो वो बेसिकली नाइट मोड की तरह काम करता है, बैटरी कम कंज्यूम करता है। आ, लेकिन ये जो वॉच फेस है अगर आप इसको लगाते हो तो भी बैटरी उतनी ही कंज्यूम करेगा, क्योंकि ऑब्वियसली बात है भाई एलसीडी डिस्प्ले पर अलग अलग जो वॉच फेस है आप इसके ऐप के थ्रू भी इंस्टॉल कर सकते हो, जैसे मैंने ये इसके ऐप के थ्रू इंस्टॉल किया है। और इसके साथ इसके बेजल्स वगैरह का भी आपको आइडिया लग जाएगा, तो थोड़े बहुत बेजल्स हैं। बाकी इसकी जो ऐप है एफ बी एक्टिव करके आपको इंस्टॉल करनी है, और इसमें जाकर आप और भी बहुत सारे जो वॉच फेसेस उन्हें इंस्टॉल कर सकते हो। और यहाँ पर जो वॉच फेस की लाइब्रेरी है ना वो भी बोला कि काफ़ी अच्छी खासी है, काफ़ी अच्छे खासे आपको यहाँ पर जो वॉच फेसेस देखने को मिल जाते हैं। बाकी अपनी कोई फोटो वगैरह लगानी हो ना, अगर आपको अपनी फोटो लगाने का शौक है भाई वॉच फेसेस पे, तो वो भी आप लगा सकते हो इस ऐप के थ्रू। लेकिन अब बात करते हैं भाई इसके कुछ और मेन फीचर्स के बारे में जो कि मुझे भाई बहुत ही इंटरेस्टिंग लगे। तो सबसे पहले नीचे से ऊपर की तरफ स्वाइप करोगे तो यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल है, ऊपर से नीचे की तरफ स्वाइप करोगे तो एक टॉगल बटन है और यहाँ पर आप जो ब्लूटूथ की सेटिंग है, ब्राइटनेस वगैरह उसको ऑन ऑफ कर सकते हो। ब्राइटनेस होता है भाई काफ़ी बढ़िया इस वॉच की। सेटिंग का ऑप्शन है और सेटिंग को हम थोड़ी देर में देखेंगे। उसके अलावा यहाँ पर और भी स्वाइप करोगे तो कुछ और ऑप्शन आपको दिख जाएंगे, जैसे एनएफसी का ऑप्शन है। और ये जो एनएफसी का ऑप्शन है नॉर्मल एनएफसी नहीं है, ये आपके जैसे डोर लॉक्स वगैरह होते हैं ना, तो वहाँ पर आप इनको यूज़ कर सकते हो। बाकी यहीं पर एक वाटर ड्रेनेज का भी ऑप्शन आपको मिलता है, तो ये मतलब यूजेबल हो सकता है। उसके अलावा राइट से लेफ्ट की तरफ स्वाइप करोगे तो शॉर्टकट कार्ड है। तो सबसे पहले हार्ट रेट है, यहाँ पर आपको जो steps count, calorie burn, distance cover वो देख सकते हो। और ये मेरे भाई कुछ स्टेप्स वगैरह हैं, चार हज़ार छः सौ अड़तालीस स्टेप्स की एक्यूरेसी बोलोगे यहाँ पर ठीक ठाक है, बहुत ज़्यादा एक्यूरेट मुझे नहीं लगे। मैं अराउंड साढ़े तीन हज़ार के आसपास स्टेप चलाऊंगा और इसने चार हज़ार भाई छः सौ दिखा दिए, तो थोड़ा सा इनएक्यूरेट लगा है क्योंकि थोड़ा बहुत भी मैं यहाँ पर शेक कर रहा हूँ ना, तो देख सकते हो यहाँ पर जो स्टेप्स काउंट है वो बढ़ जाते हैं, तो इस पर ज़्यादा आप रिलाई नहीं कर सकते हो। और उसके अलावा यहाँ पर आपको स्लीप ट्रैकिंग का भी ऑप्शन मिलता है और ये मेरी लास्ट नाइट की स्लीप है थ्री आवर एटीन मिनट्स की। वैसे इसको मैं तीन दिन से पहनकर सो रहा हूँ और हर दिन ना मतलब ये मेरी जो स्लीप ट्रैकिंग है ना वो थोड़ी सी मतलब कम ही दिखा रहा है, जितना मैं सोता था उससे थोड़ा कम ही दिखा रहा है। तो स्लीप ट्रैकिंग की मुझे यहाँ पर इतनी एक्यूरेट नहीं लगी है इस वॉच की। बाकी स्वाइप करके आप जो हिस्ट्री वगैरह भी देख सकते हो, जैसा है तीन दिन की मैं यहाँ पर जो स्लीप ली थी तो यहाँ पर पहले दिन इसने तीन घंटे दिखाया, दूसरे दिन चार घंटे दिखाया और फिर पता नहीं आठ घंटे कुछ दिखा रहा है, लेकिन ऊपर दिखा रहा है भाई तीन घंटे अट्ठारह मिनट। I don't know क्या सीन है, लेकिन एक्यूरेसी वाइज मुझे इतनी ज़्यादा एक्यूरेट नहीं लगा। uh, उसके अलावा प्लस का बटन है तो और भी यहाँ पर जो शॉर्टकट कार्ड है आप ऐड कर सकते हो, जैसे कैलकुलेटर आपको ऐड करना हो, वेदर ऐड करना हो, म्यूजिक कंट्रोल ऐड करना हो, तो ये सारे ऑप्शन ऐड हो गए हैं। और अब जैसे आप मैं स्वाइप करूँ तो देख पाओगे कैलकुलेटर आ गया जो कि सही है, वेदर इन्फॉर्मेशन आपको दिख जाएगी, म्यूजिक कंट्रोल है, तो ये यहाँ से आप ऐड या रिमूव कर सकते हो। उसके अलावा यहाँ पर लेफ्ट से राइट की तरफ स्वाइप करोगे तो यहाँ पर ये स्प्लिट स्क्रीन डिस्प्ले व्यू का ऑप्शन है। तो रिसेंट जो ऐप्स रहेंगी वो आपको यहाँ दिख जाएंगी टाइम डेट वगैरह के साथ। आ, उसके अलावा जो मेन्यू एक्सेस करने के लिए आपको ये जो क्राउन है इसको प्रेस करना है और ये जो इसका मेन्यू कुछ इस तरह से आ गया है हनीकॉम्ब ग्रिड स्टाइल में। देख सकते हो भाई जो यूआई वगैरह बहुत ही स्मूथ है, यहाँ पर कोई भी स्टटर वगैरह नहीं है। और ये जो मेन्यू स्टाइल है ना, अगर आपको इसको चेंज करना होगा ना तो जैसे बताया था आपको यहाँ पर ऊपर की तरफ जो शॉर्टकट बटन मिलते हैं तो यहाँ पर भी आपको मेन्यू स्टाइल चेंज करने का ऑप्शन दिया है। तो यहाँ पर आपको पांच मेन्यू स्टाइल दिया है, लेकिन जल्दी से चेंज करना हो तो ये जो क्राउन है इसको अगर आपको डबल टैप करोगे तो भी यहाँ पर मेन्यू स्टाइल है वो चेंज हो जाता है। तो अलग अलग जो मेन्यू स्टाइल है वो कुछ इस तरह से आपको मिले हुए हैं और ये इसका लिस्ट स्टाइल है तो इसी में रख के मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले स्टेप्स काउंट है, स्लीप ट्रैकिंग है, हार्ट रेट, ईसीजी का ऑप्शन आपको मिलता है। वैसे तो भाई पचास साठ हज़ार की Apple Watch में आपको ईसीजी का ऑप्शन मिलता है, आ, लेकिन यहाँ पर जो ईसीजी का ऑप्शन है वैसे ही काम करता है जैसे हार्ट रेट होता है, तो ज़्यादा उस पर रिलाई नहीं कर सकते हो। बाकी blood pressure, blood oxygen monitoring, यहाँ पर आपको स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाते हैं। और इस वॉच में आपको यहाँ पर 85 के करीब जो स्पोर्ट्स मोड मिलते हैं, तो ये कुछ मेन मेन स्पोर्ट्स मोड है। लेकिन अगर आपको चेंज करना तो बीच वाले आइकन पर टैप करोगे और यहाँ पर ऊपर एरो पर टैप करोगे तो अलग अलग जो स्पोर्ट्स मोड के आपको ऑप्शन दिख जाएंगे, जैसे कुछ मशीन, उसके अलावा यहाँ पर ए टी वी ये कुछ है, अलग अलग जो स्पोर्ट्स मोड यहाँ पर दिख जाएंगे, फ्लेक्सिबिलिटी के कुछ ऑप्शन आपको मिल रहे हैं और ऐसे ही स्क्वैश है, तो ये ऐसे स्पोर्ट्स मोड आप चेंज कर सकते हो। किसी भी टैप करोगे तो स्पोर्ट्स मोड आपका यहाँ पर चालू हो जाता है। उसके बाद music control, camera control, weather, notification, यहाँ पर call record, contacts, dial pad, यहाँ पर आपको वो ए आई वॉइस का भी ऑप्शन है, अलार्म, ब्रीथ का ऑप्शन है, कैलकुलेटर भी आपको दिया हुआ है, timer, stop watch, my card का एक ऑप्शन है और ये जो है ना बेसिकली आपके जो क्यूआर कोड आप इसमें ऐड कर सकते हो। उसके अलावा एक रिसिप्ट कोड का भी ऑप्शन है जिसमें पेपाल का क्यूआर कोड स्कैन करके आप डाल सकते हो। फाइंड फोन का ऑप्शन है, flash light, style, message, females के लिए यहाँ पर मैसेज ट्रैकिंग का ऑप्शन है और इसमें कुछ गेम्स का भी आपको ऑप्शन दिया हुआ है। तो ये जो गेम है मैंने इसकी ऐप के थ्रू इंस्टॉल करी थी। अब I don't know ये कैसे खेलते हैं भाई, लेकिन इसकी ऐप में जाओगे ना तो यहाँ पर एक मार्केट प्लेस है, तो इसमें अलग अलग कुछ गेम्स हैं वो आप इंस्टॉल कर सकते हो। तो जैसे यहाँ पर मैं ये वैकम मॉल है इसे इंस्टॉल कर लेता हूँ, तो ये वाली जो गेम है अभी इंस्टॉल हो रही है। लेकिन एक चीज़ है, आप सिर्फ एक ही गेम इंस्टॉल कर सकते हो, दूसरी गेम इंस्टॉल करते हो ना तो पहले वाली हट जाती है। उसके अलावा एक यहाँ पर एप्लीकेशन का ऑप्शन है जिसमें यहाँ पर मीटियो, प्रेशर, एटीट्यूड है। लेकिन ये रीडिंग में मुझे नहीं पता भाई कहाँ से ये लेता है, क्योंकि इसमें कोई ऑल्टीमीटर वगैरह तो है नहीं, तो लेकिन यहाँ पर दिखा रहा है जैसे तीन सौ दस मीटर। उसके बाद जीपीएस मूवमेंट का एक ऑप्शन है, लेकिन इसमें आपको यहाँ पर इनबिल्ट जीपीएस नहीं देगा, इन ऐप जीपीएस है, तो इसके जो ऐप का जीपीएस यूज करेगा। थर्मामीटर भी यहाँ पर दिया हुआ है, I don't know ये भी कैसे काम करेगा, क्योंकि किसी तरह से कोई टेम्परेचर सेंसर नहीं है, ग्रीन लाइट ही चल रही है यहाँ पर। तो जैसे मैंने इसको अपने हाथ पे रखा तो दिखा रहा है थर्टी सिक्स पॉइंट फोर, या फिर इसको मैं किसी भी सरफेस पर रखूंगा तो भी ये इसी तरह से रीडिंग शो करता है thirty six point five, thirty six point four. तो अगर सच में भाई फीवर वगैरह ना, तो मैं बोलूँगा कि भाई जो मेडिकल इक्विपमेंट होता है ना उसी को यूज़ करना, इस पर ज़्यादा रिलाई मत करना। उसके बाद ऐप क्यू आर कोड और सेटिंग में यहाँ पर screen time, language, screen brightness, no disturb यहाँ पर आप कर सकते हो, पिन लॉक लगा सकते हो, नोटिफिकेशन, स्टाइल, वाइब्रेशन की सेटिंग, रिंगटोन की सेटिंग, वेकअप जो रेस टू वेक वाला फीचर होता है उसको इनेबल डिसेबल कर सकते हो, सेट टाइम, की डेफिनेशन, बेसिकली यहाँ पर आपको एक शॉर्टकट जो की दी हुई है तो इसको यहाँ पर आप डिफाइन कर सकते हो कौन सी ऐप आपकी खुले। उसके बाद बेड साइड टेबल लैम्प का ऑप्शन है, रात को चार्जिंग पे लगाते हो तो टाइम दिखाती रहती है, पावर सेविंग मोड, और उसके बाद कनेक्ट your पता नहीं क्या लिखा है, फ़ोन, पावर ऑफ, रीसेट और अबाउट का ऑप्शन है। बाकी इस वॉच में जैसे था भाई आपको यहाँ पर तीन बटन से दिए हुए हैं, तो एक बटन से यहाँ पर इसका जो वॉच फेस है या फिर मेन्यू वगैरह एक्सेस कर सकते हो, या फिर स्क्रॉल करके आप यहाँ पर नेविगेट कर पाओगे। उसके अलावा एक नीचे वाला बटन है जो बेसिकली आपके जो रिसेंट जो ऐप्स रहती है ना वो यहाँ पर ओपन हो जाती हैं। तो रिसेंट ऐप हमने यहाँ पर ये यूज़ करी होंगी, तो ये दिखा रहा है भाई कुछ इस स्टाइल में, वैसे ये कार्ड टाइप का है लेकिन इसका डिज़ाइन थोड़ा सा मुझे अटपटा सा लगा है। और उसके अलावा एक और यहाँ पर बटन है जो शॉर्टकट बटन है, तो इसको सेट कर सकते हो। तो यहाँ पर ये वर्कआउट वाला ऑप्शन ओपन हो गया, अलग अलग मैंने जैसे दिखाया था सेट कर पाओगे। तो जैसा आपने देखा भाई इस वॉच में आपको बहुत ही भर भर के फीचर देखने को मिल जाते हैं, लेकिन जो काम के हैं ना वो कुछ ही हैं। बहुत सारे जो ऐसे फीचर हैं जो बहुत ही अननेसेसरी से लगे मुझे, और मुझको लगता है कि वो इतने अच्छे तरीके से काम भी नहीं करते हैं। लेकिन जो एसेंशियल फीचर रहते हैं जैसे कैलकुलेटर हो गया, हार्ट रेट, एस पी ओ टू है, तो वो यहाँ पर आपको दिए हुए हैं, तो उसको भी एक बार चेक करके देख लेते हैं भाई वो कितने एक्यूरेट है। तो सबसे पहले तो वॉच पहनने के बाद इसकी इन हैंड लुक रहती है वो कुछ ऐसी सी रहती है। ऑब्वियसली बात है भाई Apple Watch Ultra जो स्क्वायर में होती है ना, तो वैसे यहाँ पर इसकी जो बिल्ड क्वालिटी डिजाइन है लेकिन सिर्फ सर्कुलर शेप में है।
और काफ़ी यार अच्छी दिखने वाली smartwatch लग रही है वैसे। आ, वैसे यहाँ पर इसका जो सर्कुलर जो डिज़ाइन है मुझे काफ़ी पसंद आया। लगा नहीं था भाई सर्कुलर में ये वॉच काफ़ी बढ़िया लगेगी, लेकिन इसके अलावा यहाँ पर इस वॉच का जो कंफर्ट लेवल है इसके स्ट्रैप्स की वजह से काफ़ी अच्छा है। और तो रात को पहनकर सो सकते हो वैसे इसको। वैसे इसकी स्लीप ट्रैकिंग इतनी एक्यूरेट नहीं लगी मुझे, लेकिन इसका जो हार्ट रेट और एस पी ओ टू सेंसर है उसको यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं। तो सबसे पहले इसका हार्ट रेट है उसको मेजर करेंगे और इसके लिए आपको यहाँ पर एक ग्रीन सेंसर दिया हुआ है और मैंने अपनी फिंगर पे एक ऑक्सीमीटर भी लगा लिया है। तो देखते हैं यहाँ पर जो कितनी क्लोज रीडिंग रहती है। तो जैसे आप देखते हो यहाँ पर ऑक्सीमीटर में दिखा रहा है सेवेंटी सेवन बीट पर मिनट और यहाँ पर दिखा रहा है सेवेंटी फाइव, वैसे यहाँ पर हो गया sixty seven, seventy, seventy four, seventy three. तो काफ़ी यार क्लोज ही रीडिंग वैसे यहाँ पर आपको मिल रही है इसमें। एक बार और चेक कर लेते हैं और इस बार देखते हैं क्या रीडिंग्स रहती हैं। तो अभी यहाँ पर जो हार्ट रेट दिखा रहा है वो दिखा रहा है 83 बीट पर मिनट और वॉच में यहाँ पर अभी जीरो जीरो दिखा रहा है और अभी यहाँ पर आ गया है seventy eight, eighty four, seventy five, seventy four. तो जैसे पिछली वाली रीडिंग थी वैसे ही यहाँ पर भी दिखा रहा है इस टाइम पे, जैसे सेवेंटी टू, सेवेंटी फोर और यहाँ पर दिखा रहा है भाई 84। तो यहाँ पर भी बोला है कि जो हार्ट रेट वगैरह वो भी आप इस पर ज़्यादा रिलाई नहीं कर सकते हो, थोड़ा डिफरेंस यहाँ पर ज़्यादा है, कभी कभी एक जैसा भी आ रहा है, लेकिन ज़्यादा मैंने बोला ना रिलाई नहीं कर सकते क्योंकि मेडिकल इक्विपमेंट तो है नहीं। लेकिन एस पी ओ टू उसको भी चेक कर लेते हैं एक बार। उसके अलावा जैसा था इसमें ई सी जी का भी ऑप्शन है, लेकिन वो भाई वैसे ही काम करता है जैसे हार्ट रेट यहाँ पर जो मेजर कर रहा है। किसी तरह से ना ई सी जी वाली जो रीडिंग्स होती है ना वो यहाँ पर आपको नहीं मिलेगी। और थोड़ी देर में यहाँ पर जो आपको बीट पर मिनट्स ही दिखेंगे सिर्फ। यहाँ पर ये जो ऊपर वाला ग्राफ है ये सिर्फ ऐसे ही है, तो जैसे आप देख सकते हो वैसे ही आ रहा है जैसे आपको हार्ट रेट में जो रीडिंग्स मिलती थी। उसके अलावा यहाँ पर आपको बीपी का भी ऑप्शन दिया है और वॉचेस में मैं भाई वैसे भी बीपी पे रिलाई नहीं करता हूँ, लेकिन यहाँ पर आपको बीपी का ऑप्शन दिया है तो उसको भी चेक करते हैं। ऑब्वियसली बात है मुझे इस पर भी डाउट है कि इसकी एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा एक्यूरेट आपको मिलेगी, लेकिन यहाँ पर ये जो है कुछ इस तरह से इसने रीडिंग दिखा दिया है एक सौ अट्ठारह बाय सत्तर, एक सौ ग्यारह, तो कुछ ऐसी सी है, तो ये आप देख सकते हो। उसके अलावा ब्लड ऑक्सीजन मॉनिटरिंग है तो उसको चेक कर लेते हैं। तो इसके लिए भी मैं इसको यहाँ पर ऑक्सीमीटर से ही कंपेयर करूँगा और इसके लिए भी यहाँ पर आपको रेड सेंसर नहीं दिया हुआ, ग्रीन सेंसर ही दिया हुआ है। तो एक्यूरेसी वाइज मैं ज़्यादा इस पर रिलाई नहीं करूँगा, लेकिन फिर भी देख लेंगे यहाँ पर कितनी क्लोज रीडिंग रहती है। तो वैसे तो ऑक्सीमीटर में इस टाइम पे दिखा रहा है ninety seven percent, ninety eight percent, यहाँ पर भी भाई नाइन्टी सेवन, नाइन्टी एट, वापस से नाइन्टी फाइव हो गया है। तो देख रहे हो भाई काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएट कर रही है यहाँ पर रीडिंग्स। तो जैसे बताया था इन वॉचेस पे आप ज़्यादा रिलाई नहीं कर सकते हो, अगर आप यूज़ करो तो सिर्फ आप आइडिया लेने के लिए यूज़ करना, मेडिकल इक्विपमेंट यूज़ करो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। बाकी इन वॉच में ना आपको यहाँ पर वेट डिटेक्शन वाला फीचर मिलता है, तो देख सकते हो अगर आपने इसको नहीं पहना तो इस तरह से रीडिंग्स वगैरह नहीं दिखाता, ये एक एरर शो कर दिया है। बाकी इसको टेबल पे रख के भी चेक कर लेते हैं और टेबल पे रखने के बाद भी यहाँ पर कोई रीडिंग शो नहीं कर रहा है, तो ये अच्छी बात है। लेकिन एक्यूरेसी के मामले में मुझे इतनी ज़्यादा एक्यूरेट ये वॉच नहीं लगी है। उसके अलावा इसमें आपको कॉलिंग का फीचर भी मिलता है, तो उसको भी चेक करके मैं आपको सुनाता हूँ, जो मुझे काफी बढ़िया लगा वैसे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक नंबर डायल कर देता हूँ और इसका स्पीकर का वॉल्यूम उसे चेक करेंगे कितना लाउड है ये।
एयरटेल में आपका स्वागत है। एयरटेल 5G प्लस अब लाइव है।
और जैसा आप सुन सकते हो कि यहाँ पर जो स्पीकर का वॉल्यूम है काफ़ी डिसेंट है, काफ़ी लाउड है।
प्रीपेड संबंधित जानकारी के लिए एक दबाएं।
और तो इंडोर हो आउटडोर हो, कॉलिंग के हिसाब से आपको किसी तरह से यहाँ पर इशू नहीं होने वाला है।
एक्सट्रीम फाइबर ऑप्टिक्स 5G।
उसके अलावा माइक की क्वालिटी की बात करें तो वो भी मैं आपको सुना देता हूँ। तो अब जो आवाज़ आप सुन रहे हो वो सुन रहे हो भाई fire boltt cyclone के माइक्रोफोन से, चक्रवात यहाँ पर भाई इसका नाम है। और यहाँ पर इसकी जो माइक की क्वालिटी है, अगर आप इस तरह से हाथ रखकर बात करते हो तो कुछ ऐसी सी रहती है। मेरे हिसाब से यहाँ पर माइक की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है, लेकिन अगर आप कुछ काम वगैरह कर रहे हो, कुछ आपका हाथ दूर है तो कुछ ऐसी रहेगी माइक की क्वालिटी। तो आपको कैसी लग रही है माइक की क्वालिटी वो आप कमेंट करके बताओ। लाइक शेयर सब्सक्राइब तो आप कर ही दोगे, तो जल्दी से भाई कर दो उसको। तो ये तो भाई इस वॉच के मेन मेन जो फीचर थे, लेकिन इसके अलावा ना यहाँ पर एक और बहुत ही बढ़िया फीचर है जो आपको इस वॉच के अलावा एक और वॉच में भी Fire-Boltt के मिलता है, और वो यहाँ पर है मोशन सेंसिंग गेमिंग। तो इस वॉच में भाई हैंड की मोशन से आप यहाँ पर भाई गेम्स वगैरह खेल सकते हो। तो मैं दिखाता हूँ कैसे करता है काम। तो इसकी ऐप में जाकर आपको एक ऑप्शन दिखेगा सोमैटो सेंसरी गेम, पता नहीं क्या नाम है भाई, सोमैटो सेंसरी गेम। और यहाँ पर आप देखोगे एक आपको गेम दिख रही है, वैसे पता नहीं यहाँ पर और भी गेम होनी चाहिए लेकिन एक ही गेम है। तो इसको मैं यहाँ पर एंटर गेम कर देता हूँ और वॉच में यहाँ पर वापस से पहन लेता हूँ इस गेम को खेलने के लिए। और ये जो गेम है भाई इसका नाम है डंक मास्टर। तो इसको प्ले पे टैप कर देते हैं और यहाँ पर करना क्या आपको बास्केट में बास्केट बॉल डालनी है। तो जैसे इमेजिन मेरे हाथ में बास्केट बॉल है और मुझे बास्केट में डालनी है, तो इस तरह से मैं अगर मोशन करूँगा तो देख सकते हो यहाँ पर जो बास्केट में बास्केट बॉल चली गई है। और वापस से जैसे मैं मोशन कर रहा हूँ, कभी कभी काम करता है, जैसे कभी कभी नहीं करता है, लेकिन यहाँ पर 90 परसेंट ऑफ टाइम ये काम कर रहा है। अब जो मोशन है मैं अगर ऐसे ऐसे करूँगा या फिर ऐसे ऐसे करूँगा तो नहीं जाता, मैं हमारे ऐसे ही करूँगा ना तभी ये यहाँ पर बास्केट में जाएगी। और अगर आपके पास ऐसा कोई फ़ोन है जिसको आप यहाँ पर USB-C से अपने टीवी वगैरह पे लगा सकते हो, तो वहाँ पर भाई अच्छे से गेमिंग वगैरह हो जाएगी घर में, मतलब जैसे बच्चे बच्चे हैं तो थोड़ा इंजॉय करेंगे। बट एक चीज़ है कि यहाँ पर सिर्फ एक ही गेम है, और गेम्स होती मतलब तीन चार गेम्स होती तो अलग अलग ये भी मज़ा आ जाता। पहले वाली वॉच में आई थिंक बहुत सारी गेम्स थी, यहाँ पर एक ही है पता नहीं क्यों, लेकिन ये भाई मोशन सेंसिंग वाली गेम आपको इसमें मिल रही है, मतलब जो भी वर्क करता है। तो ओवरऑल दोस्तों ये है Fire-Boltt की fire boltt cyclone. और भाई दिखने में ना ये जो वॉच है ना, ऑब्वियसली बात है भाई Apple Watch Ultra से पूरी इंस्पिरेशन है, लेकिन आपको यहाँ पर एक सर्कुलर डायल वाली जो वॉच देखने को मिलती है। और पर्सनली बताऊँ मुझे यहाँ पर ये डिज़ाइन काफ़ी सही लगा है, बिल्ड क्वालिटी काफ़ी सॉलिड है, वैसी है जैसे आपको Apple Watch Ultra में मिलती है, बहुत ही रगेड टाइप का इसका डिज़ाइन है। और ऑरेंज में ना वैसी इसकी लुक भी लगती है Apple Watch Ultra जैसी। और उसके अलावा यहाँ पर ये जो ब्लैक स्टेल्थ लुक है ये भी मुझे काफ़ी पसंद आया। बाकी अगर आपको Apple Watch Ultra के क्लोन जैसे आजकल बहुत सारे आ गए हैं तो उस तरह की लुक अगर नहीं पसंद है, आपको लगता है भाई वो थोड़ी सी चीप सी लगती है, तो मुझे लगता है कि ये थोड़ा सा मतलब रिफ्रेशिंग सा डिज़ाइन है, मुझे पर्सनली काफ़ी दिखने में ये वॉच अच्छी लगी। उसके अलावा यहाँ पर फीचर्स वगैरह जैसे आपने देखा बहुत सारे फीचर मिलते हैं, काफ़ी अननेसेसरी फीचर भी हैं, कुछ यहाँ पर वर्क भी नहीं करते हैं मतलब अच्छे से, एक तरह से फेक रीडिंग्स वगैरह आपको मिलती है कई जगहों पर। लेकिन आ, मुझे लगता है कि यहाँ पर जो इसका प्राइस रहेगा वो रहेगा चौबीस सौ निन्यानवे रुपये। तो उस हिसाब से अगर आपको एक अच्छी दिखने वाली सर्कुलर डिस्प्ले वाली smart watch चाहिए, Apple Watch Ultra अगर आपको पसंद है तो यहाँ पर आपको ये वॉच काफ़ी पसंद आएगी। कॉलिंग का फीचर यहाँ पे काफ़ी अच्छे से काम करता है। बाकी चीज़ें जैसे बताया भाई हार्ट रेट, SpO2 या फिर जैसे जो स्टेप्स काउंट वगैरह रहते हैं वो मुझे इतने एक्यूरेट नहीं लगे हैं पर्सनली। उसके अलावा बाकी फीचर्स के लिए यहाँ पर आपको बहुत सारे फीचर मिल ही जाते हैं। तो ओवरऑल ये है Fire-Boltt की चक्रवात cyclone.
आ, मुझे तो काफ़ी सही लगी है। अगर आपको इस तरह की लुक पसंद है, आपको अल्ट्रा जैसी, Apple Watch Ultra जैसी लुक पसंद है तो आप इसको ट्राई कर सकते हो। आ, बाकी फीचर वाइज तो आपको और बहुत सारी वॉचेज़ में बहुत अच्छे अच्छे फीचर भी मिल जाते हैं, मतलब थोड़े से एक्यूरेसी जो इनकी अच्छी रहती है यहाँ पर वो आपको नहीं मिलेगी, तो वो एक चीज़ आप ध्यान में रख सकते हो। लुक वगैरह के हिसाब से आपको काफ़ी बढ़िया यहाँ पर इसकी लुक दिखने वाली है। तो आपको कैसी लगी है fire boltt cyclone, ये आप मुझे कमेंट करके बताओ। और इसको आपको खरीदना होगा तो इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर चेकआउट कर सकते हो। जाता है चौबीस सौ निन्यानवे रुपये इसका प्राइस है, तो चेकआउट कर लीजिए। और अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो लाइक कर देना, और इस तरह कंटेंट देखना चाहते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो मिलते हैं इस तरह की और एक्साइटिंग वीडियो के साथ, और मैं aman आपको मिलूंगा अगली बार।